गुड मॉर्निंग बच्चों। किसी काम को करने के पहले उसका परिणाम अवश्य सोच लें, और अगर ऐसा करते हैं तो ये संभावना है अधिकतर गलत काम होने से रुक जाएँगे। आगे बढ़ते हैं आज की क्लास में। आज मेरे चेहरे पे आपको 12 बजे दिख रहा होगा सुबह सुबह, उसकी वजह यह है कि अभी तक मैं सोया नहीं और हो सकता है इस वजह से थोड़ा सा ऐसा लग रहा है। बाकी आज प्रैक्टिस क्वेश्चन होगा, जल्दी क्लास खत्म होगी। maths के दर्द की दवा देखो यहाँ पे क्या क्या है, बहुत ज़रूरी है, जितना ज़रूरी पढ़ना है उतना ही ज़रूरी प्रैक्टिस करना भी है। पहला क्वेश्चन है बच्चा, क्या कह रहा है कि इनमें से कौन रेफनल नंबर नहीं है। जरा देखो प्यार से और मुझे बताओ फटाफट। बहुत अच्छा, वेरी गुड। अभी कमेंट करेंगे, हर एक बच्चा कमेंट करेगा। बहुत अच्छे, वेरी गुड, ठीक है। रेशनल नंबर वही जिनका अनलिमिटेड, कहीं कोई अंत ना हो, यही वाला है ना। हाँ ठीक है, डन। अगला सेकंड कह रहा है इसको अगर भाग करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, रिमाइंडर क्या आएगा। इसको रेफनल नंबर बोलते हैं बच्चा, परमीय संख्या को रेफनल नंबर बोलते हैं। वेरी गुड। देखो इनको भाग करोगे तो सत्रह एकम सत्रह, घटाने पे आ जाएगा चार और तिरालीस, सत्रह दूना चौंतीस। आपको पता है इनमें कितने का अंतर है, नौ का अंतर है। तो आपका रिमाइंडर कितना आएगा बच्चा, नौ। तीसरा क्वेश्चन बहुत प्यार से देखना, बिल्कुल इज्जत के साथ, ईमानदारी के साथ। चलो क्या कह रहा है, संख्या 28 का सबसे बड़ा अपवर्तक। अपवर्तक को बच्चा बोलते हैं इंग्लिश में फैक्टर। क्या बोलते हैं, फैक्टर। तो सबसे बड़ा फैक्टर क्या होगा भाई, 28 का फैक्टर। किसी भी संख्या का जो सबसे बड़ा फैक्टर होता है यानी अपवर्तक, जिसको विभाजक भी बोलते हैं, वो संख्या खुद होती है। सो इसका आंसर हो जाएगा बच्चा आपका 28। अगला चार नंबर, 30 सेकंड में एक प्रश्न होना चाहिए, 120 सेकंड। चलो 35 का सबसे छोटा गुणज, गुणज यानी मल्टीपल, किसी संख्या का सबसे छोटा जो मल्टीपल है वो संख्या खुद होती है। क्या होती बच्चा, खुद होती है। ठीक है, तो इसका आंसर होगा 35। ज्यादा टाइम नहीं मेरे पास। अगला नेक्स्ट कह रहा संख्या 20 से 30 के बीच में कितनी अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्या यानी प्राइम नंबर। चलो बताओ, हम्म कितनी? बहुत अच्छा। अभाज्य संख्या की अगर हम बात करें तो 23 हो जाएगा, उनतीस हो जाएगा, है ना बच्चा। 20 से लेके 30 के बीच में I think यही दो ही संख्या है, बाकी और कोई नहीं है। अगला छह नंबर बताओ, कह रहा है कि सात बटा नौ और पाँच बटा चार के बीच में कौन बड़ा है? वेरी गुड, देखिए बहुत अच्छे, लाल टोपी वाले बहुत अच्छा, मेहनत कर रहे हो, जाग रहे हो। चलो देखो इसमें अगर भाग करोगे सीधा सीधा वन पॉइंट समथिंग आएगा, इसमें भाग करोगे जीरो पॉइंट समथिंग आएगा। सो ये वाला बड़ा है। अगला चलो, क्या कह रहा है इसमें? कह रहा है इनको जोड़ना है, बहुत आसान है। पहले इनका एलसीएम ले लो हरों का, तो पचम पच्चीस तीन पचहत्तर एलसीएम हो जाएगा बच्चा। जब पचहत्तर में तीन से भाग करोगे तो पच्चीस आएगा, एक में गुणा करोगे पच्चीस, पाँच से भाग करोगे पंद्रह आएगा, पंद्रह दूना तीस, फिर पाँच से भाग करोगे पंद्रह, पंद्रह तीन पैंतालीस। सबको जोड़ोगे भाई साहब कितना आ जाएगा पता नहीं का तुम्हें, चार बटा पाँच आएगा इसका आंसर, मालूम है? ये जुड़ेगा सत्तर तीस सौ आएगा, सौ बटा पचहत्तर आएगा, पच्चीस से काटोगे बच्चा पच्चीस चौका सौ, पच्चीस पच्चे ना यार, पच्चीस तीन पचहत्तर होए भाई, चार बटा तीन आएगा ना, नौ दीज होगा। आठ नंबर में आ जाओ जल्दी से। चलो कह रहा है कि अठारह बटा चौदह व बयालीस बटा जो जो है समथिंग का मान ज्ञात करो। जो नीचे ऊपर आगे पीछे कट रहे हैं काट लो फटाफट। चौदह एकम चौदह, चौदह तीन बयालीस, अठारह एकम अठारह, अठारह तीन छत्तीस। इधर देखो तो चौदह एकम चौदह, देखो भैया सब निपट गए, ये भी डिवाइड हो गया, वन वन हो गया, फाइनल में वन अपान तीन साइड में बचा, वही आंसर हो गया। कितना आसान है ना, नहीं समझ में आएगा बता देना। देखो सब पढ़ाया गया है, प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। अब कुछ लोग जो नहीं पढ़ेंगे ईमानदारी से दिल से बिल्कुल मजा नहीं आएगी, जान लो। तुम खुद भी तो कोशिश करो, मैंने पढ़ा दिया बत्तीस क्लास तैंतीस क्लास, चौंतीस नंबर है ये। चलो ऐसे क्वेश्चन में बच्चा सबसे पहले तो एक काम कर सकते हो तुम, अगर ये नीचे ऊपर डिवाइड हो रहे हैं आपस में ही तो डिवाइड कर दो, इनको पलट जाएंगे ये तुम्हें पता है, भाग का चिन्ह लगा होता है, हटता है तो गुणा का चिन्ह लगता है तो पलट जाता है। इनको आपस में भी डिवाइड हो रहे हैं तो कर लो फटाफट, ठीक है। तो देखो तीन से डिवाइड हो जाएगा, तीन सते इक्कीस, ये डिवाइड होगा, हाँ ना होगा भैया, नहीं होगा ना। अब गुणा कर लो इनका, तेरह का तेरह में गुणा करोगे कितना होगा जानते हो? तेरह तेरह उनतालीस का नौ, हासिल आया तीन, तेरह कम तेरह तीन सोलह, और आपका ये सात छंग बयालीस, सात दूना चौदह, चार अठारह और सात एकम सात एक आठ। देखो समथिंग जो भी डिवाइड होगा कर देना। आगे बढ़े, चलो अगला बताओ, जल्दी करो भाई, बहुत अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड। एक अंक पर दशमलव है सात बटा दस। ग्यारह नंबर, बहुत अच्छा बच्चा, very good very good very good very good. चलो तीन पचे पंद्रह, पंद्रह आएगा बच्चा। देखो यहाँ पे तीन अंक पर दशमलव, भैया यहाँ पर दो अंक पर है, फाइनल में तीन दो जोड़ोगे पाँच, यानी टोटल पांच अंक पर डेसिमल चाहिए। सो आपका ये वाला सही है। चलो बारह नंबर में आ जाओ।
कह रहा है कि जीरो पॉइंट तीन पाँच और जीरो पॉइंट जीरो जीरो पाँच का मान ज्ञात कीजिए। देखो ऊपर दशमलव की संख्या दो अंक पर है, नीचे तीन अंक पर है, तो इसमें एक काम करेंगे हम, ऊपर से अगर हम दशमलव खत्म कर दें तब भी नीचे हमें एक अंक पर दशमलव लगाना होगा। क्यों? क्योंकि नीचे एक अंक ज्यादा थी संख्या, तीन थी ऊपर दो था, है ना। दशमलव हटाओगे भाई साहब ये आएगा पैंतीस बटा क्या आएगा पाँच, दशमलव हटा दिया तो ऊपर जीरो, सत्तर आएगा। एक बार इसको हम बेसिक तरीके से ट्राई कर लें। आओ जाने दो, छोड़ो, क्या ट्राई करें, टाइम नहीं इतना ना। आगे बढ़ें, कहीं कोई भूल चूक होगी तो मुझे बता देना। देखो भैया इसमें दोनों बराबर है बाबू, दशमलव आप हटा सकते हो आराम से, क्योंकि दोनों बराबर बराबर अंक पर दशमलव है, तो ये छः आएगा सिर्फ और सिर्फ। फोर्टीन नंबर बताओ जल्दी से, आंखें खोल लो, देखो सुबह हो गई इसीलिए मैंने लाइट बदल दिया। चलो देखो नीचे से दो अंक पर दशमलव है, हटाओगे तो ऊपर दो जीरो बढ़ेगा, नीचे दो, सबको पता है दो सौ आएगा। हो गया आंसर खत्म, बढ़िया। चलो चौदह क्वेश्चन हो गया सात मिनट में। पंद्रह, देखो नीचे दशमलव नहीं है, ऊपर दशमलव है दो अंक पर, दो अंक पर ऊपर से दशमलव हटेगा तो नीचे दो ठी जीरो बढ़ जाएगा, खत्म। पच्चीस से डिवाइड करो, पच्चीस से कम पच्चीस, घटाने पर आएगा बारह, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस से कम पच्चीस जीरो, पाँच तीन पंद्रह, पाँच दूना दस बीस। कहीं कोई भूल चूक होगा तो बता देना, भूल चूक लेनी देनी, सुने हो ना ऐसे कुछ। चलो कह रहा all real numbers are prime number, या are real numbers are imaginary number, are natural number are इनमें से कोई नहीं। भाई साहब जो रियल नंबर है ना, इनका बहुत बड़ा क्षेत्र है अपना अपना, इनका इलाका है। रियल नंबर में आपकी अभाज्य संख्या भी आ जाती है, प्राकृतिक संख्या भी आ जाती है, बट ये काल्पनिक संख्या नहीं आती है, ठीक है। तो बट ये उत्तर सही थोड़ी है, कह रहा है सभी वास्तविक संख्या होती है, तो भैया सब की सब जितनी भी संख्या होती है वास्तविक वाली, उनमें बहुत तरह की संख्याएं होती हैं, भाज्य भी होती हैं, अभाज्य भी होती हैं, प्राकृतिक, पूर्ण, पूर्णांक, समविषम, बहुत कुछ होता है। तो सिर्फ और सिर्फ अगर हम कहें कि सभी प्राकृतिक संख्या, सॉरी वास्तविक संख्या, सभी रियल नंबर सिर्फ इरेशनल हैं या अभाज्य हैं या भाज्य हैं, तो ये कहना गलत होगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आप तीन भाई हैं, आपके मम्मी हैं, तो अगर आप कहो कि ये सिर्फ मेरी मम्मी है तो ये गलत है। क्यों? क्योंकि आपके दो और भी जो भाई बहन हैं उनकी भी वो मम्मी है, तो बिल्कुल वैसे ये भी है, ठीक है। सत्रह नंबर कह रहा कि सह यानी को प्राइम नंबर। क्या बच्चा? को प्राइम नंबर भैया। बहुत अच्छा ऐसे दो नंबर्स जिनके एच सी एफ़ वन होते हैं, वो को प्राइम नंबर होते हैं। कह रहा है इनमें को प्राइम नहीं है तो ये नहीं है, क्योंकि इनका एच सी एफ़ सेवन होगा, वन नहीं होगा। अठारह नंबर में आ जाओ। कह रहा है कि इनमें परमीय संख्या है, ऐसी संख्या जो हल करने के बाद एक पूर्ण संख्या नहीं प्राप्त करेगी, वो परमीय संख्या नहीं होगी, सो ये वाला है, क्योंकि इसका घनमूल क्या आएगा आठ। चलो नेक्स्ट, बहुत आसान है, वेरी गुड। इनका दोनों का गुणा कर लोगे सर तो क्या आ जाएगा नौ, फिर तीन का गुणा कर लोगे भैया तो इनका वर्गमूल नौ का तीन हो जाएगा और ये आपका रूट तीन ही रहेगा, तो सो आपका तीन रूट तीन आएगा, हो गया आंसर, खत्म बात। बीस नंबर और आज का लास्ट सवाल कह रहा है कि 180 जो है 540 का कितना परसेंट है, तो मान लो भाई साहब कि 540 का यक्स परसेंट क्या है, 180 है। ऐसे हल करते हैं ना, एक जीरो से एक जीरो, तो ये आपका आ जाएगा चौवन एक्स बटा दस बराबर एक सौ अस्सी। क्रॉस मल्टीपल कर लो, यक्स बराबर एक सौ अस्सी गुणे दस बटा चौवन। इनको हल करना मुझे बताना, अठारह कम अठारह दस आ गया, अठारह तीन चौवन, सौ बटा तीन, भाग करोगे सही बटा में बदल लोगे, बात खत्म। दशमलव में आएगा ना thirty three point three three something percent ना, हो जाएगा आंसर। तो आज का ये क्लास यहीं पे खत्म होता है, एक मिनट और देर हो गया उसके लिए माफ़ी चाहते हैं, बाकी मैं दस मिनट में आपके ट्वेंटी क्वेश्चन करा चुका हूँ। प्रैक्टिस ऐसे हम बीच बीच में क्लास में ही करवाते रहेंगे, पीडीएफ के लिए परेशान ना हुआ करो आप लोग, जो पीडीएफ के लिए हैरान होते हैं, बीच बीच में क्लास में प्रैक्टिस होता रहेगा, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन प्रेस करें, ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करें जिससे आप फ्री पढ़ पाएँ। ये बैच टोटल फ्री है। बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट करके बताना ये क्लास आप कहाँ से देख रहे हो, आपका जिला और राज्य का नाम बताना, और हाँ इतना ही नहीं ये भी बताना कि आपको हमारे बारे में कहाँ से पता चला और क्लास को कितना बजे देख रहे हो। क्वेश्चन नंबर आज का जो सवाल है चौंतीस नंबर, ये बताओ, न्यूज व्यूज देखते हो ना, लोकसभा चुनाव 2024 का परिणाम कब आएगा? ये इनाम वाला सवाल है, डेट बताना, ठीक है, और किसको जिता रहे हो ये भी बता देना। चलो बहुत बहुत थैंक यू. ये इनाम वाला सवाल है जो बीच में एक इनाम वाला सवाल होता डेली, जरूरी है आपको आना चाहिए ये सब चीजें।